कि यहां पर बहुत दिक्कत होड़ा हैं अगर इसकुल उसकुल जाने में भी दिक्कत होता है वह ना उसे हम लोग जाते हैं पर हमारा घ्र है वहां पर जाने हैं बहुत ज्यादा कख नहीं होती है बागमती के बाद मुझवपपुर में बोडी घंडर का कहर देखने पर मिला है जहां पानी का जो जलस्तर है काफी तेजी से बढ़ रहा है हमारी मौझवद्गी बोडी घंडर के इलाके में है जहां पर काफी तेजी से जलस्तर है बढ़ता जा रहा है यहां के जो लोड है वो पलायन कर रहा है क्योंकि वज़ा देखें जिस तरीके से जो घंडर है वो पूरी तरह पानी में डूप चुका है हलाकि यह जो इलाका है इसमें काफी संख्या में लोग ड़ाते हैं और जिस तरीके से पानी का जो जलस्तर है वो बढ़ता जा रहा है उदर बार मती के बाद मुझवद्गी पानी काफी तेजी से इफाजा हो रही है तस्वीर देखेंगे तरीके से जो घड़ है वो पूरी तरह दूप चुका है यहां ते रहने वाले जो लोड है वो पलाय अंटरने के लिए मजबूर है बहुत जादे दिक्कत हो रहा है देके वहां पर हमारा घर है वहां पर जान जब यह जाते है पाणी आजाता तो अपको क्या करते है रोड पर आना पर है तुछ बटोबर पानी के जाने में और जाने में क्या रोड पे रहते हैं कोई पानी पर नहीं मुझे तो ईकत पाता होगो अपर बहुत दिकत हो गटा है है म सकी हमिलोग जाने में भी दिक्कत होता है और ये झेला मतलोग जाते हैं और फेयर परहने में रही लगता है तरीके से बोडिगंडा का जो कहर है वो जारी है क्योंकि लातार और और कट्रा में बाद मती का कहर जारी है तो वहीं आप सहरी इलाइकों में भी बोडिगंडा का पानी भूशने लगा है मुझे पूर से लोकलेटी इंटिले रितुराइश